वास्तुशास्त्र में घर की साफ सफाई को लेकर कई नियम बताए गए हैं। घर में झाड़ू लगाने से जुड़े नियम ये हैं कि शाम को सूर्यास्त के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। इसी तरह घर में झाड़ू पोछा करने से जुड़े नियम भी बताए गए हैं। घर में झाड़ू लगाने से जुड़े सामान्य वास्तु नियम तो लगभग सभी जानते हैं, लेकिन अगर झाड़ू लगाते समय इन नियमों का पालन किया जाए तो आप वास्तु दोष के प्रभाव से बच सकते हैं। वास्तुशास्त्र में घर की साफ सफाई को विशेष महत्व दिया गया है। यदि आप अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं तो इससे सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। वहीं गंदगी नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ा सकती है। घर की सफाई के लिए पोछा भी लगाया जाता है। ऐसे में यदि आप वास्तु के नियमों के अनुसार पोछा लगाते हैं तो इससे भी आपके पास सकारात्मकता बनी रहती है। घर में सुख शांति और समृद्धि बनाए रखने में वास्तुशास्त्र का बड़ा महत्व होता है। इसके लिए घर में चीजों को वास्तु नियमों के हिसाब से ही व्यवस्थित करने की सलाह दी जाती है। लेकिन जाने अनजाने में कई बार हम वास्तु नियमों को अनदेखा कर देते हैं, जिस वजह से घर में वास्तु दोष उत्पन्न हो जाते हैं और जीवन में एक के बाद एक संकट आने लगते हैं। वास्तुशास्त्र विशेषज्ञ बताते हैं कि छोटी-छोटी चीजों से घर का वास्तु बिगड़ सकता है, जैसे पोछा लगाते वक्त वास्तु नियमों को अनदेखा कर देना, जिस वजह से आर्थिक परेशानी, मानसिक तनाव और घर पर तनातनी का माहौल बना रहता है। वास्तुशास्त्र में पोछा लगाने के भी विशेष नियम बताए गए हैं। वास्तुशास्त्र में ऐसे कई नियम बताए गए हैं जिनका ध्यान रखने पर व्यक्ति को अनगिनत फायदे मिल सकते हैं। इसी प्रकार यदि आप पोछा लगाते समय भी वास्तु के कुछ नियमों का आप ध्यान रखते हैं तो इससे आपको कई तरह के लाभ मिल सकते हैं। ऐसे में चलिए जानते हैं पोछा लगते समय किन वास्तु नियमों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है कि पोछा लगाने का सही समय क्या है। तो वास्तु के अनुसार घर की साफ सफाई के लिए सबसे सही समय ब्रह्मा मुहूर्त को माना गया है। ऐसे में आप इस समय में पोछा लगा सकते हैं। यह असल में सूर्योदय से पहले की अवधि होती है। ब्रह्मा मुहूर्त सुबह शून्य चार बजे से सुबह पाँच बजकर तीस के बीच का समय होता है। ऐसे में इस समय में घर में पोछा लगाने से घर सकारात्मकता बढ़ती है और शांत वातावरण बना रहता है। इसके साथ ही सूर्योदय के दौरान या उसके तुरंत बाद भी पोछा लगाना अच्छा माना जाता है। घर में किस तरह लगाएं पोछा, आइए जानते हैं।
अब इसके बारे में, पोछा हमेशा घर के प्रवेश से लगाना शुरू करना चाहिए। इसके बाद घर के बाकी हिस्सों में पोछा लगाएं। अलग अलग कमरों में पोछा लगाते समय दक्षिणावर्त दिशा क्लॉकवाइज का पालन करें। ऐसा करने से प्राकृतिक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। कोशिश करें कि पोछा हमेशा मुख्य द्वार के पास से शुरू करें और इसी स्थान पर समाप्त करें। पोछा लगाते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखें। कभी भी दोपहर के समय घर में पोछा नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से नकारात्मकता उत्पन्न हो सकती है। इसके साथ ही आप चाहें तो पोछे के पानी में थोड़ी सी मात्रा में सेंधा या फिर नींबू का रस मिला सकते हैं। इससे घर का vastu ठीक बना रहता है और नकारात्मक ऊर्जा भी कोसों दूर बनी रहती है। वहीं सप्ताह के गुरुवार के दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए। इस दिन पोछा लगाने से बृहस्पति ग्रह का बुरा प्रभाव पड़ता है और घर पर दरिद्रता छा जाती है। घर पर पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा समुद्री नमक जरूर मिला लें। नमक मिले हुए पानी से घर पर पोछा लगाने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और साथ ही फर्श भी चमचमाता हुआ दिखता है। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कि गुरुवार, मंगलवार और रविवार के दिन पानी में नमक डालकर पोछा न लगाएं, वरना इसका विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। पोछा लगाते समय दिशा का भी ध्यान रखना जरूरी है। पोछा लगाने की शुरुआत उत्तर दिशा से करें और इसके बाद पूरे घर में पोछा लगाएं। पोछा लगाने के लिए पुराने कपड़े और टूटी फूटी बाल्टी का इस्तेमाल बिल्कुल भी न करें। यह vastu दोष का कारण बन सकता है, जिसके कारण आपको नकारात्मक प्रभाव मिल सकता है। तो दोस्तों, ये थे पोछा लगाने के संबंध में कुछ vastu उपाय। अगर आप इनको अपनाएंगे तो आपको लाभ जरूर होगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट में जरूर बताएं और अपने मित्रों में वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम, हर हर महादेव।